मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं आज के अपने सेशन में न्यायपालिका से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में। और अभी तक हमने वन लाइनर क्वेश्चन फॉर्मेट में polity का जो रिवीजन चल रहा है उसमें अभी तक हमने पार्लियामेंट और उसके जो तत्व हैं जैसे लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति अच्छे से कवर कर लिया है। आज हम न्यायपालिका से संबंधित क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। देखिए, हमारे देश के अंदर जो न्यायपालिका है वो इस तरीके से है, देख पा रहे होंगे। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट यानी पूरे भारत का एक सुप्रीम कोर्ट है। भारत के अंदर <clears throat> 28 राज्य और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, यानी 36 राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश हैं। उनमें से लगभग 25 हाई कोर्ट हैं। और उसके पश्चात आता है हमारे देश के अंदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या सबऑर्डिनेट कोर्ट या फिर अधीनस्थ न्यायालय की कैटेगरी में आते हैं, जो कि जिला न्यायालय है। ठीक है, मतलब कि सुप्रीम कोर्ट शीर्ष पर हो गया, उसके पश्चात राज्य के हाई कोर्ट हो गए, फिर आते हैं हमारे अधीनस्थ न्यायालय। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट पर और प्रयास करेंगे हाई कोर्ट को भी कवर कर लिया जाए। तो बने रहिए आप Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। सभी से निवेदन है, जो भी नए छात्र छात्राएं पहली बार चैनल को विजिट कर पा रहे हैं तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही अपने दोस्तों तक शेयर जरूर कर दें। फीडबैक के तौर पर लाइक्स और कमेंट जरूर करिएगा। तो पहला टॉपिक है हमारा न्यायपालिका को लेकर सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट। भारतीय संविधान का संरक्षक किसे कहा गया है? तो भारतीय संविधान का संरक्षक उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट को कहा गया है। MPPCS 2016 में ये क्वेश्चन बना हुआ है। नेक्स्ट है हमारा सर्वोच्च न्यायालय से जुड़े प्रावधान किस भाग एवं अनुच्छेद में है, यानी कि जो सर्वोच्च न्यायालय के जो प्रावधान किया गया है संविधान के कौन से भाग के अंतर्गत है और कौन से अनुच्छेद में है। तो देखिए दोस्तों, भाग 5 के अंतर्गत रखा गया है और अनुच्छेद 124 से 147 तक संविधान के अंदर सुप्रीम कोर्ट के बारे में व्याख्या की गई है। ये आरआरबी 2003 में क्वेश्चन बना, आरआरसी ग्रुप डी का क्वेश्चन बना 2022 में और यूपी ट्रिपल एससी पैट 2022 में यहाँ से क्वेश्चन बना। नेक्स्ट है, कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय की स्थापना एवं गठन से संबंधित है? तो ये अनुच्छेद 124 है, जो कि प्रावधान करता है देश का एक उच्चतम न्यायालय या फिर सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट होगा और उसका गठन करने का प्रावधान करेगा 124 अनुच्छेद। एसएससी जेई 2021 में यहाँ से क्वेश्चन बना है।
नेक्स्ट है, मूल संविधान में सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीशों का प्रावधान था? यानी कि जब हमारे देश के अंदर सर्व मूल संविधान लागू हुआ उस टाइम सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीशों का प्रावधान था? तो एक मुख्य न्यायाधीश, टोटल आठ थे। एक मुख्य न्यायाधीश के साथ सात अन्य न्यायाधीश थे, मतलब कि CJI chief justice of India के साथ सात न्यायाधीश को मिलाकर टोटल आठ न्यायाधीश की संख्या थी सर्वोच्च न्यायालय के अंदर जब मूल संविधान लॉन्च किया गया, यानी कि लागू किया देश के अंदर। क्लियर है? नेक्स्ट है, वर्तमान समय में सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? तो टोटल थर्टी फोर हैं वर्तमान समय में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो न्यायाधीश हैं चौंतीस है, जिसमें से एक तो सीजीआई है यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी मुख्य न्यायाधीश भारत के, और साथ ही तैंतीस अन्य न्यायाधीश हैं। तो कितने हैं टोटल? Thirty four. नेक्स्ट, भारत में उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? तो ये हमारी पार्लियामेंट यानी भारत की संसद के अंदर ये शक्ति निहित है। आईएएस 2014 में क्वेश्चन बना है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश यानी कि पहले सीजेआई ऑफ इंडिया कौन थे? हीरालाल जे कानिया जी पहले सीजेआई रहे हैं भारत के सुप्रीम कोर्ट के, यानी chief justice of India first Hiralal या एच जे कानिया या हीरालाल जे कानिया जी। सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन बनी? प्रथम महिला कौन थी जो सर्वोच्च न्यायालय के अंदर अपॉइंट हुई न्यायाधीश के रूप में? तो ये एम फातिमा बीबी थी। 1989 में ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर न्यायाधीश बनी, पहली महिला है। आरआरबी 2004 में क्वेश्चन बना है, कौन थी? एम फातिमा बीबी 1989 में। नेक्स्ट, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने की क्या योग्यताएं हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय के अंदर जो न्यायाधीश बनाए जाते हैं उनकी योग्यताएं हैं, भारत का नागरिक होना चाहिए, दस साल तक अधिवक्ता या फिर किसी उच्च न्यायालय में यानी हाई कोर्ट में पांच वर्ष तक न्यायाधीश के पद पर रहा हो, और साथ ही राष्ट्रपति की दृष्टि में वो कुशल विधिवेत्ता हो यानी कि कानून जानने वाला हो। क्लियर? ये MPPCS 2002 में क्वेश्चन बना। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो ये अपने राष्ट्र के राष्ट्रपति करते हैं। ये एसएससी एमटीएस 2019 में क्वेश्चन बना, एसएससी सीएचएसएल 2020 में यहाँ से क्वेश्चन बना। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलवाता है? तो ये अपने राष्ट्र के राष्ट्रपति हैं। इनके द्वारा मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीशों को शपथ दिलाई जाती है और इनकी नियुक्ति भी करने का प्रावधान इनके पास है, इनके president_of India. नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीश किसी भी समय अपना त्याग पत्र किसको देंगे? तो ये president_of India को देंगे, भारत के न्यायाधीश, भारत के राष्ट्रपति को। देखिए, सीजीआई को इस्तीफा देना हो या फिर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को इस्तीफा देना हो अपना, यानी त्याग पत्र, तो वो राष्ट्रपति को देंगे भारत के। ये बीपीएससी 2018, UPPSC 2023 में क्वेश्चन बना, यानी पिछले साल ही। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीश का कार्यकाल कितनी आयु तक होता है? तो <clears throat> जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके अंदर जो सीजीआई है या फिर अन्य न्यायाधीश है, तो उनका जो कार्यकाल है वो पैंसठ वर्ष तक होता है। ये बीपीएससी 2017 में क्वेश्चन बना और यूपी ट्रिपल एससी पैट में 2022 में क्वेश्चन बना। नेक्स्ट है, मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीश को उनके पद से किस प्रकार हटाया जा सकता है? यानी कि सीजेआई और अन्य न्यायाधीश को, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश होंगे सीजेआई सहित, यानी मुख्य न्यायाधीश सहित, उनको उनके पद से किस प्रकार हटाया जा सकता है? तो ये संसद के दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत प्राप्त होने पर राष्ट्रपति की सहमति से उन मुख्य न्यायाधीशों को उनके पद से हटाया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। क्लियर कि जो संसद है दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत से, है ना, और राष्ट्रपति की सहमति से हटाया जा सकता है। MPPCS उन्नीस सौ तिरानवे में क्वेश्चन बना, एसएससी सीएचएसएल 2021 में यहाँ से क्वेश्चन बना है। नेक्स्ट है, महाभियोग प्रक्रिया द्वारा किस न्यायाधीश को उसके पद से बर्खास्त किया गया? तो किसी भी न्यायाधीश को अभी तक इम्पीचमेंट के माध्यम से, यानी महाभियोग के माध्यम से किसी भी न्यायाधीश को बर-, बर्खास्त नहीं किया गया है। नेक्स्ट है, मूल अधिकारों का संरक्षक एवं संविधान का अंतिम व्याख्याकार कौन होता है? तो ये अपने भारत का सुप्रीम कोर्ट होता है, यानी सर्वोच्च न्यायालय होता है, कि इसका दायित्व है मूल अधिकारों का प्रोटेक्शन करना, साथ ही संविधान का व्याख्या करना। अंतिम, अंतिम व्याख्याकार है सर्वोच्च न्यायालय। तो MPPCS उन्नीस सौ चौरानवे में यहाँ से क्वेश्चन बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन कब किया गया? तो ये 28 जनवरी 1950 के में, 28 जनवरी 1950 में भारत के अंदर सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन किया गया और ये MPPCS दो, दो हज़ार तेरह, एसएससी सीएचएसएल 2021 में यहाँ से क्वेश्चन बना दोस्तों।
नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय का गठन किस अधिनियम के तहत किया गया या हुआ? तो ये भारत के अंदर जो सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया है वो भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधिनियम के तहत किया गया। नेक्स्ट है, देश के सभी सिविल एवं आपराधिक मामलों में अपील का अंतिम न्यायालय कौन सा है? तो भारत देश के अंदर जो अंतिम अपील का न्यायालय है, चाहे वो सिविल क्षेत्र में हो या आपराधिक के मामलों में हो, तो वो एकमात्र है सुप्रीम कोर्ट यानी सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति सार्वजनिक महत्व के मुद्दों या फिर विषयों पर किससे राय मांगता है? तो ये अपने भारत का सर्वोच्च न्यायालय है और ये अनुच्छेद 143 के तहत है और अनुच्छेद 143 में 143 यानी आई लव यू से संबंधित है। जैसे कि मतलब आ, सबको पता है कि 143 क्या है, तो 143 यानी कि अनुच्छेद है 143 जो कि राष्ट्रपति द्वारा सुप्रीम कोर्ट से आई लव यू बोला जाता है और सुप्रीम कोर्ट इसके बदले में आई लव यू टू 143 के माध्यम से ही बोलता है राष्ट्रपति को। यानी कि जब राष्ट्रपति सार्वजनिक महत्व के मुद्दों पर या विवादों पर राय मांगता है सर्वोच्च न्यायालय से, तो सर्वोच्च न्यायालय उसको राय प्रदान करता है। वो डिपेंड करता है राष्ट्रपति उसे स्वीकार करे या ना करे, वो उसके वैचारिक शक्ति पर डिपेंड करता है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय की रिट अधिकारिता क्षेत्र किससे जुड़ी हुई है? यानी जो सर्वोच्च न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट की जो रिट अधिकारिता है किस क्षेत्र से जुड़ी हुई है? तो ये केवल मेरे प्यारे दोस्तों मूल अधिकारों से संबंधित है। जो कि देखिए आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट को पांच प्रकार की रिट दायर की गई है जो कि संवैधानिक उपचारों के अंतर्गत आती है। जब भारत के अंदर मूल अधिकारों का हनन होता है तो सुप्रीम कोर्ट रिट अधिकारिता के माध्यम से उनका एनालाइज करता है और नागरिकों के मूल अधिकारों का संरक्षण करता है। क्लियर है? नेक्स्ट, संविधान के अनुसार उच्चतम न्यायालय का स्थान नई दिल्ली घोषित किया गया, लेकिन मुख्य न्यायाधीश किसकी अनुमति से स्थान कहीं और नियुक्त कर सकता है? तो ये राष्ट्रपति की अनुमति से कहीं भी नियुक्त किया जा सकता है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद एक सौ उनतीस के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय का जो एक अभिलेख न्यायालय के रूप में कार्य करता है, तो अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत। ये यूपीपीसीएस जुडिशरी 2023 में क्वेश्चन बना, यानी कि पिछले साल जुडिशरी में क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किन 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 अनुच्छेदों में व्याख्यायित है? तो ये है मेरे प्यारे दोस्तों आर्टिकल 13, आर्टिकल 32, आर्टिकल 131, आर्टिकल 132, आर्टिकल 133, आर्टिकल 134।
Article 134 A, article 135, 136, 143, 227, 245, 246, 372। ये कुछ अनुच्छेद हैं जिनमें, जिनके माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय की पुनरा न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति निहित है। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय में पुनर्विचार याचिका निर्णय के कितने दिनों के अंदर दायर की जा सकती है? तो ये तीस दिनों के अंदर सर्वोच्च न्यायालय में पुनर्विचार याचिका निर्णय के लिए दायर की जा सकती है, तीस दिनों के अंदर अंदर। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णयों या फिर आदेशों का पुनरावलोकन का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद एक सौ सैंतीस 2009 में यूपीपीसीएस का ये क्वेश्चन बना है। तो सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णयों या फिर आदेशों को पुनरावलोकन यानी कि रिव्यू करने यानी कि रिव्यू यानी पुनर्विलोकन करने का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अंतर्गत। क्लियर है? नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि सभी पर आबद्धकारी होती है? तो अनुच्छेद 143 के तहत सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि सभी पर आबद्धकारी यानी कि प्रभावी होती है। नेक्स्ट, सर्वोच्च न्यायालय को संविधान की व्याख्या करने का अधिकार किन अनुच्छेदों के तहत प्राप्त होता है? तो सर्वोच्च न्यायालय को संविधान की व्याख्या करने का अधिकार अनुच्छेद एक सौ, अनुच्छेद तेरह, अनुच्छेद 132, अनुच्छेद 133 के तहत प्राप्त है कि सर्वोच्च न्यायालय संविधान की व्याख्या करने का अधिकार रखता है। तेरह, one thirty two, one thirty three. Next, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधित विवाद पर अंतिम शक्ति किसके पास है? तो ये अपने सर्वोच्च न्यायालय के पास। एसएससी 2002 में यहां से क्वेश्चन बना। नेक्स्ट है, इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ मुकदमे द्वारा उच्चतम न्यायालय का निर्णय किस विषय से संबंधित है? तो ये सरकारी नौकरियों में अन्य पिछड़ा वर्ग के आरक्षण से संबंधित है और ये बीपीएससी री एग्जाम 2020 में यहाँ से क्वेश्चन बना है। इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ मुकदमा उच्चतम न्यायालय में सरकारी नौकरियों में अन्य पिछड़ा वर्ग से संबंधित, मतलब कि इंदिरा साहनी बनाम जो मुकद केस आया था 1992 के अंतर्गत, वो सरकारी नौकरियों में ओबीसी को रिजर्वेशन को लेकर था। क्लियर है? नेक्स्ट है दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय को मूल अधिकारों का संरक्षक किन अनुच्छेदों के तहत बनाया गया? तो ये अनुच्छेद तेरह और अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय को मूल अधिकारों का संरक्षक बनाया गया है।
सर्वो और महत्वपूर्ण है दोस्तों, यहाँ से सवाल बनते हैं। आर्टिकल 32 तो संविधान की आत्मा तक बताया गया है डॉक्टर बाबा अंबेडकर द्वारा जी। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित है, कितनी है? तो ये कोई निर्धारित नहीं है संविधान के अंदर कि भाई कितनी उम्र का, जैसे राष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री या फिर लोकसभा या राज्यसभा के अंदर एक फिक्स एज है ना कि भाई 35 साल राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए मिनिमम, और राज्यसभा के लिए 30 साल और लोकसभा के लिए 25 साल है ना। तो ऐसे न्यायाधीश के लिए कोई उम्र नहीं है निश्चित, है ना। नेक्स्ट है किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के आचरण पर संसद में चर्चा करना प्रतिबंधित है? तो ये अनुच्छेद 121 महाभियोग के अतिरिक्त चर्चा, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय हो या उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश है उनके आचरण पर संसद के अंदर चर्चा करना रोक लगा रखा है, प्रतिबंधित है, ऐसा नहीं कर सकते। कौन से अनुच्छेद के तहत? 121 के तहत। परंतु महाभियोग से अलग होना चाहिए, महाभियोग जैसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। ये आरआरबी आरआरसी ग्रुप डी 2021 में क्वेश्चन बना। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय के सेवकों एवं अधिकारियों की नियुक्ति कौन करता है? तो मुख्य न्यायाधीश इसकी नियुक्ति करता है, सर्वोच्च न्यायालय के सेवकों एवं अधिकारियों की नियुक्ति अनुच्छेद 146 के तहत आता है। नेक्स्ट भारत में जनहित याचिकाओं यानी पीआईएल यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का जनक किसे माना जाता है? तो ये श्री पीएन भगवती जी हैं जिनको पीआईएल यानी भारत में जनहित याचिकाओं का जनक माना जाता है। देखिए पीआईएल की फुल फॉर्म भी पूछ लेगा, पब्लिक लिटिगेशन इंटरेस्ट लिटिगेशन। तो ये एसएससी जेई जेईई के अंदर 2020 में क्वेश्चन बना दोस्तों। नेक्स्ट है न्यायपालिका द्वारा अपनी परंपरागत न्यायिक भूमिका का अतिक्रमण कर विधायिका या फिर कार्यपालिका के कार्यों में दखल देना क्या कहलाता है? तो ये न्यायिक सक्रियता कहलाता है कि न्यायपालिका द्वारा अपनी परंपरागत न्यायिक भूमिका का अतिक्रमण कर विधायिका व कार्यपालिका के कार्यों में दखल देना क्या कहलाता है? न्यायिक सक्रियता यानी जुडिशरी एक्टिविज्म। नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कब यह व्यवस्था यानी कि कॉलेजियम व्यवस्था की गई कि वरिष्ठतम न्यायाधीश को ही भारत का मुख्य न्यायाधीश बनेगा। तो वर्ष 1993 में यह व्यवस्था लाई गई थी। यूकेपीसीएस 2016 में क्वेश्चन बना है। तो दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में हम कॉलेजियम व्यवस्था पर अच्छे से चर्चा करेंगे। तो आज का लेक्चर हम इतना ही रखते हैं। बने रहिए आप Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। थोड़ा सा तबीयत यानी कि गले में खराश होने के कारण दिक्कत आ रखी है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम अच्छे से सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को कंप्लीट करेंगे। बने रहिए आप Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए जोश नए उत्साह के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।